Hello everyone, welcome to seekhshit. Last class में जो atoms एंड molecules चैप्टर था वो कंप्लीट हो गया था, ठीक है, जिसमें हमने atoms एंड molecules से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे वो तीन चार क्लासेस में कवर अप कर लिए थे, ठीक है। तो आज की क्लास में, जैसे आपको पिछली क्लास में बताया था, आज की क्लास में जो उस चैप्टर से रिलेटेड जो important MCQs हैं, ठीक है, वो आज हम इस क्लास में डिस्कस करेंगे। और जैसा कि मैं आपको हर क्वेश्चन वाली क्लास में बताती हूँ, ठीक है, क्वेश्चन के बाद वीडियो को ज़रूर पॉज करके उसका आंसर खुद करने की ट्राई कीजिए, जिससे आपको पता चलेगा आपकी प्रिपरेशन कैसे हो रही है और कि आपको क्लासेस में कितना समझ में आ रहा है। अगर कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी है, तो उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए। अगर कोई पर्टिकुलर क्वेश्चन में भी अगर आपको कोई डाउट है, उसका आपको आंसर में कोई कन्फ्यूजन है, तो उसे भी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए, ताकि हम आपकी जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उनको एज सून एज पॉसिबल उनको क्लियर कर सकें, ठीक है। तो let's begin. First question is the molecular formula P two O five means, ठीक है, P means phosphorus, O means oxygen, यानी कि P two O five का क्या मतलब है यहाँ पे कि जो इस मॉलिक्यूलर फार्मूला में two atoms of phosphorus and five atoms of oxygen है, या कि जो इन दोनों की मास है, यानी कि ऑक्सीजन और फॉस्फोरस का जो मास है वो टू रेशियो फाइव में है, या there are twice as many as P atoms, यानी कि जितने ऑक्सीजन atoms हैं और जितने फॉस्फोरस हैं वो ट्वाइस हैं ऑक्सीजन atoms का फॉस्फोरस atoms, ठीक है, या जो P और ऑक्सीजन की रेशियो है वो फाइव रेशियो टू है, ठीक है। तो हमें बताना है कि इसमें से इसका क्या मीनिंग है पी टू ओ फाइव का, ठीक है। तो सबसे पहले जब भी हम मॉलिक्यूलर फार्मूला पढ़ते हैं उसमें मास का तो कोई रोल होता नहीं है, ठीक है, उसमें हम क्या पढ़ते हैं कि वो atoms कितने होते हैं, तो इसमें जितने भी ये मास वाले दो ऑप्शन है ये तो कैंसिल आउट हो जाएंगे, ठीक है। अब इसमें जैसे थर्ड ऑप्शन देखें, there are twice as many, अब कह रहे हैं कि जो ऑक्सीजन atoms हैं और फॉस्फोरस एटम ऑक्सीजन एटम का ट्वाइस है, देखा जाए तो यहाँ पे पी टू ओ फाइव अगर हम फाइव का ट्वाइस करें वो तो टेन बनता है, ठीक है, मीन्स ये वाली भी इक्वेशन जो है वो रूल आउट हो जाती है। तो जो हमारा आंसर बनता है कि जो molecules हैं, यानी कि जो P है फॉस्फोरस के इसमें कितने atoms हैं, टू atoms हैं, और ऑक्सीजन के इसमें कितने atoms हैं, फाइव atoms हैं, ठीक है। देयरफॉर जो molecular formula P two O five means कि a molecule contains two atoms of phosphorus and five atoms of oxygen. Next question is, in an atom valence electrons are present in, जो वैलेंस electrons होते हैं वो कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं एक एटम में, आउटरमोस्ट ऑर्बिट में, next to outermost orbit, first orbit या किसी भी ऑर्बिट में वो प्रेजेंट हो सकते हैं।
The answer is कि वो कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, वो आउटर मोस्ट ऑर्बिट में होते हैं। ठीक है, इसका एग्जाम्पल लेके समझाते हैं कि कोई भी एक एलिमेंट है जिसका एटॉमिक नंबर फॉर एग्जांपल ले लेते हैं कि 11 है, तो इसकी electron configuration क्या बननी थी, फर्स्ट ऑर्बिट में 2, नेक्स्ट में 8 होते हैं, 2 प्लस 8 10, लास्ट में कितने बच गए 1। ठीक है, तो इसका स्ट्रक्चर कैसे बनता था, this is nucleus, this is first orbit, this is second orbit and this is third orbit. ठीक है, तो ये जो लास्ट में, जो लास्ट शेल में जितने भी electrons बच जाते हैं, ठीक है, उसकी ऑक्टेट स्टेट कंप्लीट होने के बाद वो क्या होते हैं, वैलेंस electrons. ठीक है, और वैलेंस इलेक्ट्रॉन हमेशा लास्ट या आउटर मोस्ट ऑर्बिट में प्रेजेंट होते हैं। Next question is the isotopes of an element have. ठीक है, आइसोटॉप्स के बारे में पढ़ा था, उसमें क्या होते हैं, सेम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स होते हैं, सेम एटॉमिक नंबर होता है, सेम मास नंबर होता है, या नन ऑफ दीज। आइसोटॉप्स में क्या होता है, बी सेम एटॉमिक नंबर। ठीक है, तो आइसोटॉप्स में सेम एटॉमिक नंबर होता है। सेम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स जिसमें थे उसको क्या बोलते थे, isotones, it was called isotones. और जिसमें सेम मास नंबर होता था उसे क्या बोलते हैं, आइसोबार्स। ठीक है, अब देखा जाए यहाँ पे आपका एक क्वेश्चन कवर अप नहीं हुआ है, यहाँ पे तीन क्वेश्चंस कवर अप हो गए हैं, क्योंकि एग्जामिनर तो किसी भी पॉइंट से क्वेश्चन पूछ सकता है, ज़रूरी नहीं है कि वो आइसोटॉप्स का ही क्वेश्चन पूछे, वो आइसोटोन्स का पूछ सकता है, आइसोबार्स का पूछ सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपके एक क्वेश्चन की बजाय कितने क्वेश्चंस कवर अप हो रहे हैं, तीन क्वेश्चंस कवर अप हो रहे हैं। ठीक है, next question is which of the following statement is not true, यानी कि इन चारों स्टेटमेंट्स में से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो ट्रू नहीं है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का सबसे इजी मेथड होता है कि चारों स्टेटमेंट्स को रीड करो, जो से स्टेटमेंट्स आपको लग रहा है कि ट्रू हैं, सही हैं, उनको टिक करते रहो। ठीक है, तो लास्ट में जो ऑप्शन बचेगा इट मीन्स कि वो स्टेटमेंट ट्रू नहीं है। ठीक है, तो इन चारों स्टेटमेंट्स में से कौन सी स्टेटमेंट ट्रू नहीं है। First is the most of the space in an atom is empty, यानी कि ज़्यादातर जो स्पेस है एटम में वो खाली होती है। Number of neutrons and protons is always equal in neutral atom. ठीक है, कोई भी न्यूट्रल एटम में जो न्यूट्रॉन्स और प्रोटॉन्स है वो हमेशा इक्वल होते हैं। ठीक है, third, the total number of electrons and protons in an atom are always equal, कि electrons और प्रोटॉन्स इक्वल होते हैं। ठीक है, लास्ट है कि total number of electrons in any energy level can be calculated by the formula two N square. तो इसमें से कौन सी स्टेटमेंट है जो ट्रू नहीं है?
ठीक है, फर्स्ट स्टेटमेंट देख लेते हैं कि most of the space is an atom is empty. Yes, जो मोस्टली जो ज़्यादा स्पेस होती है एटम में वो खाली होती है। ठीक है, नेक्स्ट इज कि जो न्यूट्रॉन्स एंड प्रोटॉन्स हैं वो ऑलवेज इक्वल। नहीं, ये स्टेटमेंट तो डाउटफुल है, तो इस पर हमने क्वेश्चन मार्क लगा लिया। ठीक है, थर्ड इज कि नंबर ऑफ electrons और प्रोटॉन्स आर ऑलवेज इक्वल। यस, जो electrons और प्रोटॉन्स जो है हमेशा इक्वल होते हैं, और प्रोटॉन्स किसके इक्वल होता है? एटॉमिक नंबर के इक्वल होता है। ठीक है, लास्ट इज कि number of electrons in energy shell can be calculated by the formula two N square. बिल्कुल ठीक। तो यानी कि जो हमारी सेकंड स्टेटमेंट जो डाउटफुल थी कि जो न्यूट्रॉन्स और प्रोटॉन्स तो सेम नहीं होते हैं, ऐसी स्टेटमेंट तो कहीं पे भी रीड नहीं की थी, तो इट मीन्स कि जो सेकंड इक्वेशन है ये गलत है। ठीक है, तो आंसर इज बी कि न्यूट्रॉन्स और प्रोटॉन्स इक्वल नहीं होते हैं। Next question is, in a chemical change the total weight of reacting substances compared to the total weight of product is, यानी कि जो वेट हम रिएक्टेंट्स का ले रहे हैं, ठीक है, जो रिएक्टेंट्स का वेट ले रहे हैं और कोई भी केमिकल रिएक्शन के बाद जो प्रोडक्ट्स का वेट है वो क्या होते हैं, वो कभी सेम नहीं होते, हमेशा कम होते हैं कि रिएक्टेंट्स केमिकल इक्वेशन है, कुछ बर्न हो जाता है, कोई कुछ हो जाता है तो वो कम हो जाता है, उनका वेट ज़्यादा हो जाता है कि उसमें कुछ एडिशन हो जाती है, या हमेशा सेम रहता है। द आंसर इज जो रिएक्टेंट्स का वेट है और जो प्रोडक्ट का वेट है कोई भी केमिकल इक्वेशन में वो हमेशा सेम रहता है। ठीक है, कभी भी नेवर द सेम नहीं, ठीक है, उससे वो इक्विलिब्रियम नहीं आएगा, बैलेंस नहीं होगी इक्वेशन। ठीक है, तो रिएक्टेंट्स हमें, रिएक्टेंट्स का जो वेट है हमेशा किसी भी केमिकल चेंज के बाद हमेशा उसके प्रोडक्ट के वेट के हमेशा इक्वल आएगा। ठीक है, next question is the law of definite proportions was given by. ठीक है, डेफिनेट प्रोपोर्शन का जो लॉ था वो किसने दिया था? John Dalton, Humphry Davy, Proust या Michael Faraday? It was given by C Proust. John Dalton ने क्या दिया था? एटॉमिक थ्योरी। ठीक है, हम्फ्री डेवी ने जो दिया था वो इसने काफ़ी सारे जो एलिमेंट्स है वो डिस्कवर किए थे, जैसे पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, ये बहुत सारे एलिमेंट्स और भी एलिमेंट्स है जो हम्फ्री डेवी ने डिस्कवर किए थे। प्राउस्ट ने तो पढ़ लिया कि उसने लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शंस दिया था। नेक्स्ट लास्ट है माइकल फैराडे, इसने लॉ ऑफ इंडक्शन दिया था, वो आगे फिजिक्स में पढ़ेंगे उसके बारे में, लॉ ऑफ इंडक्शन। अब यहाँ पे भी देखा जाए तो एक की बजाय कितने क्वेश्चंस कवर अप हो रहे हैं, चार क्वेश्चंस कवर अप हो रहे हैं। ठीक है, तो हमारी कोशिश यही है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस इस फॉर्म में दिए जाएं कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा आपकी नॉलेज जो है वो इंक्रीज हो सके।
Next question is which would be the electrical charge on a sulphur atom containing 16 electrons. यानी कि कोई भी एक, अ, सल्फर एटम है जिसमें 16 electrons है तो उसका चार्ज क्या होगा? 2 नेगेटिव, 1 नेगेटिव, 0 या 2 पॉजिटिव। तो इस क्वेश्चन को करने के लिए सबसे पहले क्या कर सकते हैं कि 16 electrons है उसकी electron configuration निकाल लेते हैं। ठीक है, तो फर्स्ट शेल को कंप्लीट होने के लिए कितने electrons चाहिए? 2। ठीक है, सेकेंड शेल को कंप्लीट होने के लिए कितने electrons चाहिए? 8। अब 2 प्लस 8 10 हो गए, यानी कि लास्ट शेल में कितने बच गए? 6। ठीक है, अब ये अपने आप को स्टेबल करने के लिए या तो 6 electrons छोड़ देगा, ट्रांसफर कर देगा, या ऑक्टेट स्टेट यानी कि 8 electrons कंप्लीट होने के लिए वो कितने electrons की जरूरत होगी उसको? 2 की। अब कोई भी एलिमेंट जो है वो 6 electrons गिव नहीं करेगा, तो रादर देन वो 2 electrons दूसरे से बोरो करेगा। ठीक है, तो यानी कि उसको 2 electrons चाहिए होंगे, तो यानी कि इसके जो इलेक्ट्रिकल चार्ज होगा वो 2 होगा। और कोई भी एटम अगर electrons गेन कर रहा है तो वो कौन सा चार्ज अटेन करता है? नेगेटिव चार्ज, जिसे क्या बोलते हैं नेगेटिव चार्ज को? अनायंस। ठीक है, तो यानी कि इसका इलेक्ट्रिकल चार्ज कितना होगा? 2 नेगेटिव। और पॉजिटिव चार्ज जो अटेन करता है उनको क्या बोलते हैं? कटायंस। ठीक है, तो इसका इलेक्ट्रिकल चार्ज कितना होगा? 2 नेगेटिव। ठीक है, तो आपको वैसे कोई भी electrons का क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में, तो उसके लिए सब आप सबसे पहले आपको electron configuration बना के देखनी है कि उसको अपने स्टेबल होने के लिए या ऑक्टेट स्टेट को कंप्लीट करने के लिए कितने electrons चाहिए या उसको कितने electrons ट्रांसफर करने पड़ेंगे। ठीक है, तो इसका answer is A. Next question is which of the following pairs are isotopes. इनमें से कौन सा पेयर आइसोटॉप्स है? आइसोटॉप्स क्या थे कि जिनका, जिनमें नंबर ऑफ प्रोटॉन्स इक्वल हैं एंड उनका जो मास नंबर है वो डिफरेंट है। ठीक है, तो वो क्या है? ऑक्सीजन या ozone, ice and steam, nitric oxide या नाइट्रोजन डाइऑक्साइड या हाइड्रोजन या ड्यूटेरियम। इसका आंसर क्या है? The answer is it's D, hydrogen and deuterium. ठीक है, अब ऑक्सीजन और ओजोन जो है वो बेसिकली एलोट्रॉप्स है। ठीक है, ice and steam different forms of water है। ठीक है, ये अलग-अलग गैसेज हैं तो इनमें आइसोटॉप्स का कोई लिंक नहीं है। हाइड्रोजन एंड ड्यूटेरियम ये कैसे हैं? हाइड्रोजन में कोई भी न्यूट्रॉन्स नहीं होता, इसका एटॉमिक नंबर और मास नंबर 1 1 होता है, एंड ड्यूटेरियम इट्स 2, इसमें नंबर ऑफ न्यूट्रॉन 1 होता है। ठीक है, अब इन दोनों में जो प्रोटॉन्स हैं वो इक्वल होते हैं, यानी कि दोनों का जो एटॉमिक नंबर है वो सेम होता है, उनका जो मास नंबर है वो डिफरेंट होता है। ठीक है, यानी कि ये दोनों क्या बनाते हैं? आइसोटॉप्स बनाते हैं।
Next question is the atomic number of an element is 11 and its mass number is 23. The correct order representing the number of electrons, protons and neutrons respectively in this atom is, यानी कि अगर कोई भी एक एलिमेंट है जिसका एटॉमिक नंबर इज 11, ठीक है, एटॉमिक नंबर उसका 11 है, मास नंबर उसका 23 है, तो ये बताना है कि electrons, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स को करेक्ट फॉर्म में रिप्रेजेंट करने का क्या ऑर्डर है। 11 11 12, 11 12 11, 12 11 11 या 23 11 एंड 23। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम electrons, नंबर ऑफ electrons निकाल लेते हैं। अब हमें पता है कि जो electrons हैं वो किसके इक्वल होता है, एटॉमिक नंबर के, ठीक है, सॉरी जो electrons है वो होता है वो प्रोटॉन्स के इक्वल होता है, प्रोटॉन्स किसके इक्वल होता है, एटॉमिक नंबर के, यानी कि electrons तो 11 आ गया और प्रोटॉन्स भी 11 आ गया, ठीक है। अब जो न्यूट्रॉन्स होते हैं, न्यूट्रॉन्स बेसिकली क्या होते हैं, मास नंबर और एटॉमिक नंबर का डिफरेंस होते हैं, यानी कि 23 माइनस 11, ये क्या आ जाता है, न्यूट्रॉन्स। इनकी वैल्यू कितनी आई, 12, यानी कि न्यूट्रॉन्स कितने हो जाएंगे, 12। तो इसको रिप्रेजेंट करने का है 11, 11 एंड 12 जो है वो करेक्ट ऑर्डर है। क्लियर है? किसी को कोई भी डाउट हो तो प्लीज उसे कमेंट बॉक्स में साथ के साथ जरूर शेयर कीजिए। Next question is which of the following is not a basic particle of an element, यानी कि इन चारों ऑप्शन में से कौन सा एलिमेंट का एक बेसिक पार्टिकल नहीं है, एटम, मॉलिक्यूल, अनायन और it's none of these. The answer is it's B, molecule. Molecule किसका बेसिक पार्टिकल है, कंपाउंड का बेसिक पार्टिकल है, ठीक है। Next question is the number of electrons in an element with atomic number X and atomic mass Y will be, ठीक है। अब नंबर ऑफ electrons बताना है कि नंबर ऑफ electrons को किससे रिप्रेजेंट किया जाएगा, x माइनस वाई यानी कि एटॉमिक नंबर्स में से मास नंबर को माइनस किया जाए, y माइनस एक्स यानी कि मास में से एटॉमिक नंबर को माइनस किया जाए, या दोनों को ऐड करके कि x प्लस वाई या सिंगल x के साथ जो है नंबर ऑफ electrons को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं नंबर ऑफ electrons को, सो ऑप्शन डी एक्स, ठीक है, क्योंकि जो नंबर ऑफ electrons होते हैं that is equal to number of atomic number basically, ठीक है। और इन दोनों को मास, मास नंबर और sorry mass and atomic number को माइनस करके क्या आएगा ये वाले ऑप्शन में, न्यूट्रॉन्स।
ठीक है, तो लास्ट क्वेश्चन पे आते हैं। The chemical symbol for barium is, ठीक है, कि बेरियम का केमिकल सिंबल क्या है? It's B, B A, B E या बी आई। अब एग्जामिनर जो है वो किसी भी एलिमेंट का सिंबल पूछ सकता है, ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि इस एलिमेंट का हो, किसी कंपाउंड का, किसी भी उसका जो है केमिकल सिंबल पूछ सकता है। तो आप एक बार अपने जो केमिकल सिंबल्स हैं उनको अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? It's B, B A is the symbol for barium. तो आज की क्लास में इतने ही क्वेश्चंस थे, ठीक है। अगर आपको कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, जैसे मैं बार-बार कह रही हूँ, तो प्लीज़ उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए, ठीक है, जिससे आपको अपने डाउट्स क्लियर हो और हमें भी पता चले कि आपकी प्रिपरेशन कैसी हो रही है, ठीक है। And do like, share and subscribe our channel. Thank you.